Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, जैसा कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्राम सचिव के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के बारे में विद सॉल्यूशन और इंग्लिश सेक्शन के बारे में बात करेंगे। पिछले साल एक्चुअली ये जो मैं पेपर डिस्कस करूँगा ये आपका 2016 का पेपर है और ये आपका मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर है। इसके बाद मैं आपके लिए इवनिंग शिफ्ट का पेपर भी लेके आऊँगा, ठीक है। और then मैं एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ जिसमें कि मैं आप लोगों को 100 प्लस ग्रामर्स के रूल्स कराऊंगा। और ये आप लोगों ने वीडियोस देख ली इंग्लिश की सारी, जिसमें कि मैं आपको 100 से ज़्यादा ग्रामर्स के रूल बताऊंगा। तो उन रूल्स के बाहर एक भी क्वेश्चन आपका इंग्लिश के बाहर नहीं आएगा। तो इंग्लिश का पोर्शन तो समझ लो आप लोग का कवर हो जाएगा, 10 नंबर आपके बन जाएंगे, ठीक है। 100 ऐसे रूल करवाऊंगा जिससे बाहर आपका ग्रामर का क्वेश्चन आता है तो उन रूल से बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो 100 प्लस रूल्स ये तो मैं सीरीज स्टार्ट करूंगा। ये आज का है 2016 का पेपर है ग्राम सचिव का, और ये मॉर्निंग शिफ्ट का है। इवनिंग शिफ्ट का भी मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। एंड डिटेल में डिस्कस करेंगे हर क्वेश्चन को, मैं अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताऊंगा और आप लोगों को पता लग जाएगा कि पेपर का पैटर्न इंग्लिश का किस टाइप से क्वेश्चन आ रहे हैं, कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं। एंड उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो सबसे पहले दोस्तों हम लास्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं, मतलब 90 नंबर क्वेश्चन, फिर 89, फिर 88, फिर 87, ठीक है। तो 90 नंबर क्वेश्चन आप लोगों के सामने अपनी मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा है। In each of the following questions find out which part of the sentence has an error. तो हमें हमारे सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो हमें बताना है इन ऑप्शंस में से कौन से ऑप्शन में एरर है, मतलब एरर करेक्शन का क्वेश्चन आया है आपका। फर्स्ट क्वेश्चन आप, फर्स्ट ऑप्शन आपके पास है he was not only involve in her kidnapping but also in her murder, no error. तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है और एक बार आप खुद से ट्राई करना और वीडियो एंड होने के बाद मेरे को स्कोर बताना आपके टोटल कितने क्वेश्चन थे, तो पता लग जाएगा कि आप लोगों की कितनी तैयारी है। I hope आप लोगों ने अब तक अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है option number A, he was not involve in her kid, he was not involve, ये आपका आंसर है। अब यहाँ पे क्या एरर है, यहाँ पे एरर है नॉट ओनली बट आल्सो, कि आप लोगों ने एक रूल पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको आगे भी बताऊँगा अच्छे से। एक बार ब्रीफ ओवरव्यू दे तो नॉट ओनली के बाद जो पार्ट ऑफ स्पीच आता है वो ही आपका part of speech but also के बाद आ रहा है। तो अगर मैं सिंपल देसी भाषा में बताऊं कि नॉट ओनली के बाद जो आएगा वही आपका बट आल्सो के बाद आएगा, या इसका मैं उल्टा बोलूं बट आल्सो के बाद जो आएगा वही आपका नॉट ओनली के बाद आएगा। और अगर मैं सिंपल भाषा में बताऊं तो नॉट ओनली के बाद अगर आपकी कोई वर्ब आ रही है तो बट आल्सो के पास भी वर्ब आएगा और सेम इसका उल्टा हो जाएगा। और नॉट ओनली के बाद अगर आपका कोई सब्जेक्ट आ रहा है तो बट आल्सो के पास भी आपका कोई सब्जेक्ट आएगा। मतलब नॉट ओनली के बाद जो चीज़ आएगी वही चीज़ आपकी बट आल्सो के बाद आएगी, चाहे वो कुछ भी हो। और सेम इसका उल्टा कर देना, बट आल्सो के बाद जो चीज़ आ रही है वो चीज़ आपकी नॉट ओनली के बाद होनी चाहिए, ठीक है। सेम सेम चीज़ें होनी चाहिए। तो यहाँ पे देख लेते हैं, he was not only involve in her kidnapping but also in her murder. तो यहाँ पे देख सकते हो नॉट ओनली के बाद यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है और यहाँ पे बट ऑल्सो के बाद इन हर मर्डर आ रहा है, तो यहाँ पे मैच नहीं कर रहा, नॉट ओनली और बट ऑल्सो के बाद सेम सेम चीज़ें आनी चाहिए। तो सेकंड ये थर्ड में इसमें तो हम सी ऑप्शन में चेंज नहीं कर सकते, फर्स्ट ऑप्शन में हम चेंज कर सकते हैं। इसको ऐसे लिख सकते हैं he not only was involve, he involve not only in her kidnapping, ठीक है। इसको ऐसे लिख सकते हैं he involve not only in her kidnapping, इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये नॉट ओनली को हम इन्वॉल्व के बाद ले आएंगे, ठीक है। He was involve not only in her kidnapping but also in murder, तो नॉट ओनली और बट आल्सो के बाद सेम सेम चीज़ें आ जाएगी। दोबारा रिपीट करो, हम इसको लिखेंगे he was involve not only in her kidnapping, तो नॉट ओनली के बाद इन हर किडनैपिंग आ जाएगा और बट बट ऑल्सो के बाद इन हर मर्डर आ रहा है, तो नॉट ओनली बट आल्सो के बाद सेम सेम चीज़ें आ रही है। आई होप रूल क्लियर होगा, नहीं तो आगे वाले जो मैं रूल्स की वीडियोस लेके आऊँगा उसको मैं अच्छे से तीन चार एग्जाम्पल देके आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो हम मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारे सामने है direction 89, out of the four alternatives choose the one which can substitute for the given word और सेंटेंसेस। तो आप लोगों को बताना है जितने भी चार ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से पहले एक सेंटेंस दिया हुआ है, इन सेंटेंस को लेके आपको वन वर्ड बताना है। दिए गए चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा सही वन वर्ड बैठता है सेंटेंस के अकॉर्डिंग। सेंटेंस पढ़ लेते हैं हम, a decision on which one can not go back, ऐसा डिसीजन जिससे बंदा पीछे नहीं हट सकता, सिंपल भाषा में बोलो तो उस डिसीजन को क्या बोलते हैं। इसका आंसर पहले आप टिक करना फिर मैं बताता हूँ। ऑप्शंस आपके सामने है इनफ्रिंजिबल, इनफेलिएबल, इनरिकवरेबल, सॉरी इररिवोकेबल और इरकोरिजिबल। तो पहले मैं एक एक ऑप्शन को आपका मतलब बता देता हूँ। फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास है इनफ्रिंजेबल, जिसका मतलब होता है अनब्रेकेबल, ऐसी चीज़ जिसको हम तोड़ नहीं सकते, इसका मतलब होता है अनब्रेकेबल, ठीक है। सेकंड ऑप्शन दोस्तों आप लोगों के पास है इनफेलिएबल। इनफेलिएबल का मतलब होता है ऐसा पर्सन जो कभी गलती नहीं करता, उसको बोलते हैं हम इनफेलिएबल, ठीक है। और डी ऑप्शन है आपके पास इनकरिजिबल। इनकरिजिबल का मतलब असुधार्य, मतलब ऐसी गलती जिसको हम करेक्ट नहीं कर सकते, वो इनकरिजिबल होता है, मतलब असुधार्य। आई होप ये तीनों ऑप्शन क्लियर होएंगे। तो इसका कौन सा ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर सी बचा, इरिवोकेबल। इरिवोकेबल का मतलब होता है a decision on which one can not go back, ऐसा डिसीजन जो ले लिया अब दोबारा आप अपने डिसीजन से पीछे नहीं हट सकते, उसको बोलते हैं हम इरिवोकेबल। तो बाकी के तीन ऑप्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसके अलावा इनसे मिलता मिलता एक आधा वर्ड होता है मिलता जुलता इनगलीबल। इनगलीबल का मतलब होता है ऐसा पर्सन जो कभी किसी पर ट्रस्ट ईजिली नहीं करता, ऐसा पर्सन जो ईजिली किसी पर ट्रस्ट नहीं करता उसको बोलते हैं हम इनगलीबल, ठीक है। और ये वर्ड आपका ऐसे भी आ सकता है, इंपॉर्टेंट वर्ड है गलीबल, ठीक है। गलीबल वर्ड भी आ सकता है। गलीबल क्या हो गया, या गुलीबल भी बोलते हैं कुछ लोग इसको। इसका मतलब हो गया जो ईजिली किसी पर ट्रस्ट कर लेता है। अगर इसके आगे हम लगा दें इनगलीबल तो मतलब ऐसा पर्सन जो किसी पर ईजिली ट्रस्ट नहीं करता, ठीक है। तो इन सब से मिलता जुलता एक वर्ड और है जो कि इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होता है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, इलेजिबल। आई थिंक काफ़ी कैंडिडेट्स को पता भी होगा। इल लेजिबल। इलेजिबल का दोस्तों मतलब होता है अस्पष्ट, मतलब किसी की जब हैंड राइटिंग अच्छी नहीं होती, क्लियर नहीं होती, हमें पढ़ने में सब आ, समझ नहीं आती, तो हम उसको बोलते हैं उसकी राइटिंग इलेजिबल है, मतलब जिसको हम पढ़ नहीं सकते, ठीक है, जो कि अस्पष्ट है, क्लियर नहीं है, ऑब्सक्योर नहीं है। तो काफ़ी ज़्यादा इसके सिनोनिम्स होते हैं। तो इनसे मिलते जुलते जितने भी वर्ड्स थे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थे आपके एग्जाम में आ सकते हैं, वो मैंने आपको सबको बता दिया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़रूर यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना, एंड आपको लगे वीडियो के एंड के बाद आपको लगे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना। अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों मूव करते हैं। Question number 88, choose the correct alternative which best express the meaning of the given idiom और फ्रेजेस। क्वेश्चन आपके सामने to fight tooth and nail, मतलब ये आपके सामने इन्होंने आइडियम और फ्रेजेस दे रखा है, इससे रिलेटेड आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। टू फाइट टूथ और नेल मतलब अपने नाखून से और अपने दांतों से अच्छे से फाइट करना, तो इसका क्या मतलब निकला। ऑप्शन वन आपके सामने to fight fight like a brute, नहीं। ऑप्शन अगला आपके सामने to fight like a losing battle, नहीं। अगला दोस्तों ऑप्शन आपके सामने है to make every possible efforts to win. ये हो सकता है कि आपने हर पॉसिबल एफर्ट कर लिया जीतने के लिए, मतलब आपने अपने नाखूनों का यूज़ भी कर लिया, दांतों का यूज़ भी कर लिया। तो option number C is your right answer, क्योंकि इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि टू फाइट टूथ और नेल, अपने दांतों से नाखून से हर चीज़ का पॉसिबल एफर्ट कर लिया ताकि आप फाइट जीत पाओ। तो इसका राइट आंसर हो गया option number C. I hope ये चीज़ आपको क्लियर होगी। अगला क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अब बात करते हैं 86 और 87 नंबर क्वेश्चन की। आपके सामने choose the word most nearly opposite in meaning to key word, ठीक है, आपको मोस्ट नियरली अपोजिट वर्ड बताना है, तो कहने का मतलब आपको एंटोनिम बताना है। तो वर्ड आपके सामने एब्जॉल्व, एब्जॉल्व के साथ आपके चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनका मतलब बताना है। तो पहले आपको एब्जॉल्व का मतलब पता होना चाहिए, तभी आप इसका आंसर बता सकते हो, ठीक है। तो मैं आप लोगों को पहले एब्जॉल्व का मतलब बताता हूँ, और आई होप आप लोगों ने अब तक अपना आंसर टिक कर लिया होगा। वीडियो के एंड में मेरे को ज़रूर आप लोग अपने स्कोर बताना कितना आप लोगों का सही हुआ, एंड जितने ज़्यादा लोग शेयर करेंगे तो सबको उतना पता लग जाएगा कि किसकी कितनी तैयारी है। तो दोस्तों एब्जॉल्व का मतलब होता है दोष मुक्त करना, ठीक है। आपने सुना होगा कि बरी करना, जो कोर्ट वगैरह की लैंग्वेज इसमें यूज़ करते हैं, उसको एब्जॉल्व कर दिया, मतलब उसको अपराध मुक्त कर दिया, दोष मुक्त कर दिया, उसको बरी कर दिया, ठीक है। तो ये इसका मतलब होता है। तो अब हमें इसका अपोजिट बताना है, इसका एंटोनिम बताना है। फर्स्ट वर्ड आपके सामने है ब्लेम, ब्लेम नहीं हो सकता, सबको पता है। अगला आपके सामने है वर्ड रिपेंट, रिपेंट का मतलब होता है पछताना, ठीक है, या फिर पछतावा, ये होता है रिपेंट। तो रिपेंट भी इसका एब्जॉल्व का अपोजिट नहीं हो सकता। अगला दोस्तों वर्ड है मेल्ट, ठीक है, मेल्ट भी नहीं हो सकता। अगला वर्ड है दोस्तों ब्लेस, ब्लेस, तो ब्लेस तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता। तो अब बताओ कौन सा ऑप्शन हो सकता है इन चारों में से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ब्लेम, ठीक है। ब्लेम मैंने पहले आप लोगों को इसलिए नहीं बताया क्योंकि मैं चेक कर रहा था कि कितना आप लोग करेक्ट कर सकते हो, क्योंकि अब्जोल का मतलब अभी मैंने आप लोगों को बताया कि दोष मुक्त करना मतलब अपराध मुक्त करना, ठीक है। और ब्लेम का मतलब होता है कि दोष लगाना, किसी को ब्लेम करना, तो ये इसका करेक्ट अपोजिट वर्ड है। बिल्कुल ये नियरली नहीं बोल सकता, बिल्कुल करेक्ट अपोजिट नहीं बोल सकता इसको, लेकिन इन चारों ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन यही आ रहा है, तो ये आपका राइट आंसर होगा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने सामने है फैमिलियर। फैमिलियर वर्ड का आपको अपोजिट बताना है। ऑप्शंस आपके सामने एलियन, स्ट्रेंज, वंडरफुल और मिस्टीरियस। तो फैमिलियर का पहले सिंपल सा वर्ड है, सबको मतलब पता होगा। फैमिलियर का मतलब जिस चीज़ से आप फैमिलियर हो, मतलब जिस चीज़ के आप जानकार हो, जिस चीज़ के बारे में आप लोगों को पता है, मतलब वो फैमिलियर वर्ड हो गया। तो इसका अपोजिट वर्ड आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन आपके सामने एलियन, स्ट्रेंज, वंडरफुल और मिस्टीरियस। तो फैमिलियर का जो कुछ लोग टिक करके आएंगे स्ट्रेंज, लेकिन ये गलत हो जाएगा। स्ट्रेंज का मतलब होता है अजीब। अगर इसकी जगह दोस्तों स्ट्रेंजर होता, स्ट्रेंजर होता स्ट्रेंज की जगह, तो स्ट्रेंजर हम कह सकते हैं कि इसका अपोजिट हो सकता है, लेकिन यहाँ पे स्ट्रेंज दिया हुआ है तो ये ऑप्शन अपोजिट नहीं होगा। वंडरफुल भी नहीं होगा, मिस्टीरियस भी नहीं होगा। मिस्टीरियस क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोस्तों जो मिस्टीरियस का मतलब होता है वो होता है डैट डू नॉट अंडरस्टूड और एक्सप्लेन। ऐसी चीज़ जो बंदा समझ ना पाए, ऐसी चीज़ जो बंदा एक्सप्लेन ना कर पाए, वो एक मिस्ट्री टाइप हो, उसको बोलते हैं मिस्टीरियस। तो ये आपका फैमिलियर का अपोजिट नहीं हो सकता। तो एक ही ऑप्शन बचा ए, फैमिलियर का अपोजिट होगा एलियन, मतलब जिस चीज़ को आप जानते नहीं, जो कि आप लोगों के लिए कम्प्लीटली फैमिलियर नहीं है, तो एलियन इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। तो आप लेवल ले सकते हो एग्जाम का, सिनोनिम और एंटोनिम्स में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कैंडिडेट्स को, तो ऐसे ही क्वेश्चंस की मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ। तो चलिए मूव करते हैं। और जो मैं आप लोग को सिनोनिम्स और एंटोनिम्स की प्रैक्टिस करवाऊंगा वो लास्ट सिक्स मंथ में जितने भी वोकैब आपकी द हिंदू न्यूज़पेपर में आई है उसी से रिलेटेड करवाऊंगा, क्योंकि वही क्वेश्चंस, वही वर्ड्स, वही वोकैबलरी आप लोग के एग्जाम में आते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने 84 85 नंबर डायरेक्शन में लिखा हुआ है choose the correct synonym for the underline word from the given options, मतलब आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है, सेम वर्ड बताना है। एटी फोर नंबर क्वेश्चन आपके सामने, the boy gave a vivid description of all that happened. अब जिसको विविड का मतलब पता होगा वो इसका राइट आंसर टिक कर देगा। तो आई होप आप लोगों ने अब तक अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा पिक्चर्स, पिक्चर्स वे। तो मैं आपको विविध का पहले मतलब बता देता हूँ, तब आपको समझ आ जाएगा ये इसका आंसर क्यों होगा। तो V I V I D, vivid का मतलब होता है दोस्तों क्लियर और स्ट्रॉन्ग इमेज।
यहाँ मैं लिख देता हूँ क्लियर एंड स्ट्रॉन्ग इमेज, ठीक है, ये होता है आपका विविड का मतलब। तो पिक्चर्स वेयर से आपको मतलब समझ रहा और समझ आ रहा होगा, ये इसका सिनोनिम हो गया। बाकी फ्रेश, एक्सप्लेनेटरी, ब्रिलियंट ये आपके इससे रिलेटेड नहीं है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारे पास है, it is compulsory for all the students to join this tour. ये कंपलसरी है सारे स्टूडेंट्स के लिए कि वो इस टूर को ज्वाइन करे। तो इसका राइट आपको सिनोनिम बताना है या बेस्ट सेम मीनिंग वाला ऑप्शन बताना है। ऑप्शंस आपके सामने ऑब्लिगेटरी, नेसेसरी, ड्यूटीफुल, रेगुलर। तो ड्यूटीफुल तो बिल्कुल नहीं होगा, रेगुलर भी बिल्कुल नहीं होगा। तो मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स जो इसका टिक करके आएगी वो नेसेसरी करके आएगी, लेकिन नेसेसरी गलत है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑब्लिगेटरी। तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं it is obligatory for all the students to join this tour. तो कंपलसरी का सिनोनिम होता है दोस्तों, एक्चुअली कंपलसरी का सिनोनिम होता है ऑब्लिगेटरी, ठीक है। सेम आपको साउंड करेगा नेसेसरी में, और बहुत सारे कैंडिडेट्स इसका नेसेसरी टिक करके आएंगे। क्यों इसका ऑब्लिगेटरी होगा वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ऑब्लिगेटरी, ऑब्लिगेटरी का मतलब होता है दोस्तों लीगल और नॉर्मल। कंपलसरी लीगल और ड्यूटी कह सकते हैं हम, मॉरल कह सकते हैं कि ये उसका मॉरल है, ये उसकी ड्यूटी है कि स्टूडेंट्स की कि वो इस टूर को ज्वाइन करे। तो ऑब्लिगेटरी और कंपलसरी दोनों के सेम सेंस आ रहे हैं, तो यहाँ पे ऑब्लिगेटरी होएगा। तो सिनोनिम और एंटोनिम में काफ़ी ज़्यादा नियरली वर्ड होता है जिसमें बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स को कन्फ्यूजन होती है। तो ये मैं आप लोग को बिल्कुल क्लियर करने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना। तो चलिए मूव कर, कर, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है 82 से लेकर 83 number question, fill in the blanks with appropriate preposition. Appropriate preposition से आपको अपना जो ब्लैंक है वो फिल करना है। प्रेपोजिशन के नाम से यार मेरे को अभी एक चीज़ याद आ गई, वो मैं आपको बता देता हूँ। अभी आप लोगों ने एब्जॉल्व पढ़ा था, ठीक है। तो एब्जॉल्व के आगे दोस्तों दो प्रेपोजिशन लगती है, या तो आपका एब्जॉल्व के बाद ऑफ लगता है या आपका फ्रॉम लगता है, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखना, ठीक है। एब्जॉल्व के बाद दो ही प्रेपोजिशन आती है, या तो एब्जॉल्व फ्रॉम आएगा या फिर आपका ऑफ आएगा, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखना, ये वहाँ पे बताना भूल गया था, तो प्रेपोजिशन मैंने वर्ड पढ़ा मेरे दिमाग में आ गया। तो अब इसमें आपको करेक्ट प्रेपोजिशन फिल करनी है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, I have been staying at dash last week. तो मैं यहाँ पर पिछले वीक से रह रहा हूँ। तो आपको पता है जहाँ भी has been plus I N G या have been plus I N G आ जाए तो वहाँ पे सिंस या फॉर लगता है, और यहाँ पे लास्ट वीक लिखा हुआ है तो यहाँ पे सिंस लगेगा। ये भी ग्रामर का रूल है, अच्छे से बाद में एक्सप्लेन करूँगा। तो सिंपल सा रूल है, सबको आता होगा। हैज़ बीन और हैव बीन लग जाता है तो since, has been have been plus I N G जहाँ भी लग जाता है तो सिंस या फॉर आता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंस आएगा, option number A is your right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारे पास है, they march dash the hall. उन्होंने होल में मार्च को डैश किया। तो यहाँ पे हमें करेक्ट प्रेपोजिशन फिल करना है। ऑप्शंस आपके सामने into, in, from, none of the above. तो फ्रॉम तो नहीं हो सकता, they march from the hall कोई सेंस नहीं आ रहा। They march in the hall, hall में मार्च नहीं करते तो इन नहीं आएगा, तो यहाँ पे आएगा इन टू, क्योंकि इन टू दोस्तों वहाँ पर आता है जब आप किसी वन प्लेस से या वन सरफेस से दूसरे सरफेस पे एंटर करते हो, ठीक है, दो डिफरेंट सरफेस में आप एंटर करते हो, मतलब अंदर से बाहर एंटर करोगे तो आपका इनटू आएगा। लाइक आप गेट के बाहर से अंदर एंटर कर रहे हो तो इनटू आएगा, गेट से अंदर से बाहर जा रहे हो तो इनटू आएगा, या किसी कुएँ वगैरह में कूद रही है कोई बिल्ली, ऐसे आपने क्वेश्चंस पढ़े होंगे, कोई बिल्ली है या कुत्ता है जो कुएँ में कूद रहा है तो उसके लिए इनटू आता है। तो दो डिफरेंट सरफेस चेंज हो रहे हैं तो उसके लिए इनटू आता है। तो यहाँ पे बात हो रही है उन्होंने मार्च किया इनटू द होल, मतलब बाहर से लेकर अंदर होल में जाते हुए मार्च किया, तो यहाँ पे इनटू आएगा। तो option number A is your right answer. तो एक क्वेश्चन आ गया 81 क्वेश्चन, तो, तो चलिए डिस्कस करते हैं उसके बारे में। तो दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है, बट नोट द लिस्ट, इसमें आप लोगों को स्पेलिंग बतानी है, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। Find the correctly spelled word. तो प्रोफेशनल की आपको सही स्पेलिंग बतानी है। तो प्रोफेशनल की सही स्पेलिंग होती है दोस्तों P R O F E double S I O N A L, professional. Option number D is your right answer, ठीक है। प्रोफेशनल में आपका एक एफ आता है, दो एस आते हैं, ठीक है। Professional P R O F E double S I O N A L, ठीक है। तो ये था आज का एग्ज़ाम, तो प्रीवियस ईयर का। तो बताना 10 में से आपके आउट ऑफ 10 कितने क्वेश्चन सही थे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और इवनिंग का शिफ्ट का भी मैं जल्दी अपलोड करूँगा और जल्दी ग्रामर की रूल की सीरीज़ लेके आऊँगा। और कंप्यूटर के मैं आपको दोस्तों जल्दी, अ, क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ कंप्यूटर सेक्शन के, जिसमें कि आपको बेसिक बेसिक सारी चीज़ें बता दूंगा चैप्टर वाइज, ठीक है। हिस्ट्री के, एम एस वर्ड के, पावर पॉइंट के, एक्सेल के, मेमोरी से, हर चैप्टर से मैं आपको कंप्यूटर के एम सी क्यूज़ लेके आऊँगा और अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।